हेलो गाइस, कैसे आप सब? तो स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो गाइस आज की इस वीडियो में आपके सामने लेकर आया हूँ कि जो live Meerut corona virus update, corona virus से मेरठ में एक और मौत, दस नए मामलों ने बढ़ाई दहशत। तो आपको दिख रहा होगा पिक्चर में, ठीक है। तो ये कोरोना मामला बढ़ता ही जा रहा है मेरठ में। मेरठ में आसपास के ज़िलों में कोरोना का जारी है। मेरठ में मेरठ में एक और कोरोना संक्रमित की मौत हो गई, साथ ही तीन संक्रमित मरीज मिले हैं। सीएमओ सीएमओ डॉक्टर राजकुमार ने बताया कि मेरठ में कुछ दिनों से पहले कोविड वार्ड में भर्ती कराया गया। इसके अलावा अन्य मरीजों को भी कोविड वार्ड में भर्ती कराया गया। इस मौत से कोरोना की मौत का सिलसिला जारी हो गया है। इस आंकड़ों में अब तेजी से बढ़ोतरी हो रही है। वहीं मेरठ व आसपास के कुल क्षेत्रों में दस नए संक्रमित पाए गए। फिलहाल सभी को क्वारंटाइन में भेज दिया गया। नीचे नीचे देखते हैं। तेईसवीं मौत, तीन नए संक्रमित। मेरठ में कोरोना से मौत का सिलसिला तेजी से बढ़ रहा है। यहाँ एक अन्य ने जान गंवा दी। इससे जिले में मौत की संख्या तेईस हो गई है। भाई कोरोना के तीन नए संक्रमित मिलने से मेरठ में कोरोना के तीन सौ छिहत्तर मरीज, तीन सौ छिहत्तर मरीज हो चुके हैं, जिसमें तीन सौ तेईस लोगों को ठीक किया जा चुका है और शेष का इलाज चल रहा है। इसके बाद शामली और बिजनौर में पाँच नए मरीज मिले। कोरोना से शामली में दो अन्य संक्रमित मरीज मिले हैं। इसमें शामली की स्थिति बिगड़ी बिगड़ती हुई नजर आ रही है। साथ ही बिजनौर में सोमवार को तीन और कोरोना के पॉजिटिव मिले हैं। नगीना देहात थाना क्षेत्र के खुशालपुर मेटरी में दो, नगीना थाना क्षेत्र में, में गाँव पखनपुर में कोरोना पॉजिटिव मिला। तीनों के को इलाज के लिए मुरादाबाद भेजा गया। वहीं गाँव को सील कर दिया गया। एक संक्रमित मरीज गुजरात से आया था, जबकि दो संक्रमित मरीज मुंबई से लौटे कोरोना के पॉजिटिव के संपर्क में आए थे। प्रशासन एहतियात के कदम उठा रहा है। नीचे स्क्रॉल करते हैं। इन जिलों में बढ़ गए मामले। बुलंदशहर में तीन कोरोना के मरीज मिलने से कुल संख्या एक सौ छः, एक सौ छः पहुँच गई। सहारनपुर में कोरोना का मरीज का मामला दो सौ सोलह पहुँच चुका चुका है। बागपत में एक मरीज की संक्रमित मिला है, संख्या उनतीस तक पहुँच चुकी है। बागपत में शामली में आंकड़ा तैंतीस पार हो चुका है। बिजनौर में तीन नए केस मिलने से कोरोना के सत्तर मरीज हो चुके हैं, जबकि एक की मौत हो चुकी है। कुल मेरठ के आसपास क्षेत्र में आठ संक्रमित मिले हैं। मेरठ के सीएमओ ने बताया कि मेरठ में कोरोना केस का मामला मामले थोड़ी राहत देने वाली, लेकिन कोरोना का संकट बना हुआ है। अन्य जिलों में कोरोना का मेरठ के आसपास क्षेत्रों में कोरोना का कहर तेजी से फैला हुआ है। मुजफ्फरनगर में तो कोरोना मुक्त हो गया था, परंतु महाराष्ट्र से कुछ कामगार मुजफ्फरनगर में कोरोना का संकट गहरा दिया है। वहीं बिजनौर, बागपत और शामली में कुछ ऐसे ही कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं। हालाँकि इनके इलाज के दौरान ठीक हुए मरीजों में इजाफा हुआ है। ठीक है, आज की अपडेट थी। तो कोरोना का मामला बढ़ता ही जा रहा है, तो इससे बचने के लिए आप इसका पालन करें, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। Thank you very much.